दोस्तों, आप नोबेल award के बारे में जानते होंगे, लेकिन आपको यह नहीं पता होगा कि 100 साल से अधिक समय से चल रहे इस award में एक बार ऐसा भी हुआ है कि जब कमेटी के द्वारा लिए गए निर्णय से इन्हें अपने वर्षों पुराने नियम में परिवर्तन करना पड़ा। नोबेल के इतिहास में शायद ये पहली और आखिरी बार किया गया होगा, जिसके लिए यह बदलाव हुआ वो भी कोई आम आदमी नहीं था। आप सोचते होंगे वह कौन है और किसकी वजह से नोबेल के इतिहास में उनके नियमों को बदलना पड़ा। ऐतिहासिक जानकारी के लिए यह वीडियो पूरा जरूर देखें और जानें यह कैसे और कब हुआ। नोबेल पुरस्कार को हर साल छह श्रेणियों में मानवजाति के विकास के लिए अद्वितीय योगदान देने वाले वैज्ञानिकों को मिलता है। ये श्रेणियां हैं भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, अर्थशास्त्र, विश्व शांति, साहित्य और चिकित्सा। नोबेल पुरस्कार के दो महत्वपूर्ण नियम भी है जो मानवजाति में बहुत बड़ा योगदान देने के अलावा नोबेल पुरस्कार में अहम भूमिका निभाते हैं। पहला, ये पुरस्कार सिर्फ जीवित लोगों को मिलता है और दूसरा, एक श्रेणी में ये तीन से अधिक लोगों को नहीं दिया जाता है। दोस्तों, यह वीडियो उस खबर को उजागर करता है जिसने 100 साल से चले आ रहे नोबेल पुरस्कार के इन नियमों को बदलने पर मजबूर कर दिया। हमें उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि यह जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम अच्छी से अच्छी जानकारी आप लोगों तक पहुंचाएं। आप हमें कमेंट बॉक्स में पसंदीदा टॉपिक के बारे में भी बता सकते हैं जिस पर हम आपके लिए वीडियो बना सके। चलिए दोस्तों, हम चलते हैं इतिहास को बदलने वाले उस शख्स की कहानी की तरफ जिसने चिकित्सा क्षेत्र में मरने के उपरांत नोबेल पुरस्कार पाया। नोबेल पुरस्कार के इतिहास में केवल एक बार हुआ है जब एक व्यक्ति को मरने के बाद पुरस्कार मिला। ऐसा 2011 के चिकित्सा क्षेत्र के पुरस्कार के लिए Ralph Steinman के लिए हुआ था। आज Ralph Steinman का विज्ञान के लिए योगदान और उनके मरणोपरांत पुरस्कृत होने की कहानी जानेंगे। स्टीनमैन के समय पर कोई नहीं जानता था कि बाहरी तत्व के शरीर में अंदर आने की खबर immune system को कौन सी कोशिकाएं देती है। परिणामस्वरूप जब वैज्ञानिक बैक्टीरिया और सिपाही कोशिकाओं को एक साथ ट्यूब में डालकर उनका अध्ययन करते थे तो कुछ भी नहीं होता था। सबको यकीन था कि जरूर ऐसी कुछ कोशिकाएं शरीर में हैं जिनका काम इन सिपाहियों को बाहरी तत्व को खत्म करने का संदेश देना है। 1973 में स्टीनमैन ने उन कोशिकाओं को ढूंढ निकाला। स्टीनमैन इन कोशिकाओं को सिपाही कहते थे। जैसा कि क्रांतिकारी वैज्ञानिक ख्यालों के साथ अक्सर होता है, उनकी खोज को बहुत गंभीरता से नहीं लिया गया और अगले कई वर्षों तक वह वैज्ञानिक दुनिया में सबको अपनी खोज की सच्चाई और उसका महत्व बताने में लगे रहे। मगर इससे यह भी हुआ कि खोज के लगभग 10 साल तक स्टीनमैन के अलावा दुनिया में कोई भी उन कोशिकाओं पर काम नहीं कर रहा था। विज्ञान में नया कुछ खोजने का सौभाग्य जब प्राप्त होता है तो उसका नाम रखने का मौका भी मिलता है। स्टीनमैन के सामने भी यह मौका आया। पहले कुछ ख्याल आया कि नई कोशिकाओं का नाम अपनी पत्नी क्लोडिया के नाम पर रखें। स्टीनमैन उनसे बहुत प्रेम करते थे और कहते हैं पत्नी के साथ नाचना उनका सबसे प्रिय काम था। लेकिन बाद में उन्होंने इन कोशिकाओं की एक बहुत विशेष बात पर उनका नाम आधारित किया। देखने में यह कोशिकाएं पेड़ जैसी दिखती थीं। यह बहुत हैरानी वाली बात थी, इसलिए स्टीनमैन ने इन कोशिकाओं का नाम डेंड्राइट रखा। उन्होंने यह नाम यूनानी भाषा में पेड़ के लिए जो शब्द होता है डेंड्रॉन, वहां से लिया। इन कोशिकाओं पर काम करना बहुत कठिन होता है। इनका अध्ययन करने के लिए इसे पहले शरीर से निकालकर शरीर की बाकी सब कोशिकाओं से अलग करना होता है। ऐसा करना ही प्रयोगशाला में कुछ सालों की कड़ी मेहनत है। शुरुआती काम सब चूहों की कोशिकाओं पर हुआ। उसके बाद स्टीनमैन और उनके साथियों ने यह सिद्ध किया कि शरीर में लड़ने वाली कोशिकाओं को बाहरी तत्व की मौजूदगी की सूचना यही डेंड्राइट कोशिकाएं देती है। उनकी खोजों से बीमारियों से लड़ने की नई पद्धतियों के रास्ते खुल गए और दुनिया भर में हजारों वैज्ञानिक आज उन्हीं रास्तों पर काम करते हैं। बदकिस्मती से 2007 में स्टीनमैन को कैंसर हो गया। रोग काफी विकसित था और उस समय की प्रणालियों के अनुसार उन्हें केवल पाँच प्रतिशत चांस दिया गया कि वह एक साल तक जीवित रहेंगे। पर स्टीनमैन हार मानने वालों में नहीं थे। बीमारी की खबर सुनकर अपनी खोज और उससे खुली इलाज की संभावनाओं पर काम करने में दोगुनी ताकत और जोश से जुट गए। इस सफर में उनका साथ दुनिया भर में फैले उनके साथ काम करे वैज्ञानिकों ने दिया। इनमें से कई उनके भूतपूर्व विद्यार्थी थे। सभी लोग संभावित इलाज के एक एक पहलू पर जांच कर स्टीनमैन को सूचित कर रहे थे। नतीजा यह हुआ कि एक समय पर स्टीनमैन अपने आप पर आठ अलग किस्म की प्रयोगात्मक चिकित्सा प्रणालियां लागू कर रहे थे। ऐसा करने के लिए उन्हें सरकारी अनुमति चाहिए थी। सरकार ने भी अपना किरदार बखूबी निभाया। सरकार ने उन्हें खो देने के डर से उन्हें अपने शरीर पर परीक्षण करने की अनुमति जल्द से जल्द दे दी। ऐसे में उन्होंने मजाक में अपने परिवार से कहा, मुझे कुछ और दिन जीवित रहना ही पड़ेगा। वो मरने पर पुरस्कार नहीं देते। वो जानते थे कि नोबेल पुरस्कार की घोषणा कुछ ही दिन में होने ही वाली है, पर वो अपना सपना सच होते नहीं देख पाए और 30 सितंबर को उनका निधन हो गया। लेकिन उनके जाने के बाद भी उनके भाग्य में कुछ और लिखा था। उधर जब नोबेल पुरस्कार की समिति विजेताओं का चयन कर रही थी तो वो इस बात से अनजान थे कि घोषणा से पहले स्टीनमैन का निधन हो गया। परिणामस्वरूप 3 अक्टूबर को स्टीनमैन की पत्नी ने स्टीनमैन के फोन पर ईमेल आने की सूचना देखी। उन्होंने ईमेल पढ़ा तो पाया कि उनके पति को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा था। उधर घोषणा के एक घंटे बाद समिति को पता चला कि स्टीनमैन तीन दिन पहले ही चल बसे थे। समिति ने एक मीटिंग बुलाई और इस असाधारण घटना पर विचार करने का सोचा, पर इस कहानी का अंत सुखद हुआ। समिति ने अपना निर्णय सुनाया कि स्टीनमैन अपना पुरस्कार अपने पास रखेंगे। इस तरह 100 साल से भी अधिक के इतिहास में स्टीनमैन अकेले विजेता रहे हैं जिन्हें ये मालूम ही नहीं हुआ कि वह इस सम्मान से पुरस्कृत हुए हैं। जैसा कि मैंने कहा, नोबेल पुरस्कार तीन से अधिक लोगों को नहीं मिलता। 2011 में भी स्टीमैन ने ये पुरस्कार दो और वैज्ञानिकों के साथ बांटा, Bruce A Beutler, Jules A Hoffmann. इन दोनों ने भी अपने जीवन भर शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली समझने पर काम किया था, पर इनका पहलू और महत्व Steinman के काम से बिल्कुल अलग था। ब्यूल्टर और हाफमैन के काम की दिशा में ही काम करने वाले एक और वैज्ञानिक मेडजितोव उस साल बहुत नाराज हुए क्योंकि उन्हें ब्यूल्टर और हाफमैन के साथ पुरस्कृत नहीं किया गया। हमें उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।